हलो एवरिवन मैं हूँ PG और आप देख रहा हैं PG Explain हल्क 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 इससे उपर कोई नहीं इससे ताकतवर कोई नहीं इससे छोड़के कई सार लोगों को बस यहीं पता होगा कि हल्क ताकतवर है गुस्से से उसकी ताकत बढ़ती है उसे कोई नहीं हरा सकता वो सबसे टफ आपोनेंट है और वो बहुत दूर तक जम कर सकता है लेकिन गुस्से से हर होने के अलावा इस पहलवान के पास कई और ज्यादा पावर्स हैं जिसके बारे में सिनिमा फोकस ही नहीं कर रहा है कॉमिक्स में इसके पास कई और ज्यादा पावर्स है जिसे जान के आप हैरान परिशान और चिनतित हो जाएंगे तो चलिए हलक की एपिलिटीस पे कुछ बात कर लेते हैं I'm sorry Hulk मरे हुए लोगों को देख सकता है और यहाँ पर मुझे लगता है कि मरे हुए लोगों को देखना तो दिमाग वाले लोगों काम है जो Adam Warlock, Dr. Strange और Ghost Rider के साथ साथ और भी characters देख सकते हैं मगर Hulk मरे हुए लोगों को देख कैसे सकता है बताते हैं भाईया Hulk मरे हुए लोगों को देखने के साथ साथ उन से interact यानि बाच्चित भी कर सकता है और यहाँ तक कि Dr. Strange के astral form को भी देख सकता है अब यह सारी बाते तो Hulk के साथ confirm हुई है लेकिन यह कभी officially announce नहीं किया गया है पहा जाता है Hulk को यह अपनी भूत देखने वाली पावर्स अपने मरे हुए जलाद बाप से मिली है क्योंकि उसका बात बहुत ही मार पिटा और गाली गुलोज वाला आदमी था और Hulk को अपने फादर की इसी बात से तो डर था जो कि मरने के बाद उसके बाप ने उसे हंटेट कर दिया कॉमिक में एक बात बोली गई है अगर आप आतमाओं को देख सकते हैं तो इंसानों से डरेंगे नहीं नेक्स्ट Hulk के पास brain shield है माल लो जानता हूं नहीं हो सकता मगर माल लो अगर आपकी आपके crush से साधी हो जाए जो कोई भी आपकी crush हो इट डजन्ट मैटर आपकी dream girl से शाधी हो जाए लेकिन एक condition है वो आपका दिमाग कंट्रोल कर सकती है तब इससे बुरा क्या होगा ठिक इसी परशानी से बचने के लिए Hulk के पास God gifted brain shield है जो उसका दिमाग हैक होने से बचाती है अल्मोस्ट कोई भी Hulk का दिमाग हैक नहीं कर सकता है बस the one above all को छोड़के अब इसी बात के बेनाम पे हम कह सकते हैं कि Hulk के पास ये power है लेकिन 100% तोर पे नहीं यहां तक कि Professor X और Epoclips भी उसका दिमाग कंट्रोल नहीं कर पाए ऐसा नहीं है कि उसका दिमाग कंट्रोल ही नहीं हो सकता लेकिन जब तक तुम उसका दिमाग कंट्रोल करोगे तब तक वो तुम्हें फाड़ के फेग चुका होगा अब Hulk के पास ये power आई कहां से कॉमिक्स के मुताबिक Hulk को ये अपनी power D.I.D. की वज़ा से मिली है पागल ये नहीं dissociative personality disorder जाहिलों के लिए multiple personality disorder के कारण से उसे ये ability मिली है जो कि इसके powers में चार्चान लगा देता है वैसे तो Hulk पैदा Dayton, Ohio में हुआ था लेकिन Bruce Banner को Hulk वाली powers New Mexico में मिली हमेशा से कोई super unnatural power उसे याद दिला दी रहती है लेकिन अच्छी बात ये है कि किसी तरीके की homing instinct ने उसे इन सबसे बचा कि उसे south west के रेकिस्तानों में ले जाती रही है और बाद में ये reveal किया जाता है कि ये super unnatural power और कोई नहीं Hulk का future evil version है यानि भविश्य का हरामी Hulk जिसका असली नाम master है और master की आत्मा Hulk को बार बार उस bomb side पे ले जाना चाती है जहाँ पर Hulk ज्यादा से ज्यादा गामा radiation अब्सॉब कर सके और Hulk को अपने world में ला सके लेकिन होता क्या है कि Hulk गामा radiation तो अब्सॉब कर लेता है लेकिन असली Hulk बुरे Hulk को बुलाने की वज़ाए सारा radiation अपने फायदे के लिए यूज़ करने लगता है जो कि अच्छी बात है next Hulk energy को absorb और expel कर सकता है बाद में हमें ऐसे चौकाने वाले तथ मेले जैसे कि Hulk गामा radiation absorb करने के साथ साथ उसे control भी कर सकता है लेकिन एक limited degree पे Hulk ने अपनी इस शक्ती का जल्वा काई सारी कॉमिक्स में दिखाया है यहां तक कि किसी लेजर की तरह उस radiation को absorb करके उसे hero की style में छोड़ना Avengers का ये नारा होना चाहिए जब Hulk हो हमारे साथ तो डरनी की क्या बात Hulk बहुत ज़्यादा कहीं ज़्यादा हदे ज़्यादा healthy है ठीक Wolverine की तरह Hulk के पास एक healing factor है जो उसे किसी भी बिमारी या accident से बचाती है गामा radiation का एक फादा ये भी है कि Hulk के body के अंदर कोई भी germs वो पद्रों मचाने की कोशिश करते हैं तो उसके शरीर में गामा radiation वाले anti-toads उसे खतम कर देते हैं Hulk के शरीर की immunity इतनी strong है कि कोई भी जहर या रोग उसे छूब भी नहीं सकता माल लोग उससे मुझसे तुम जहर दे भी दिये तो Hulk क्या करेगा सुभाग देगा और क्या करेगा Hulk कितनी भी पी ले उसे चड़ेगी नहीं से बाहर चला जाता है या पानी के अंदर घंटों तक लड़ता रहता है ये बात तो सबने गौर की होगी और ये कोई कर पाए या ना कर पाए Hulk को सांस की भी दिक्कत नहीं है मतलब इसे अस्तमा भी नहीं हो सकता काहिने सरकारी डाक्टर का फारम भर देता इस स्पेस में जाते समय हलको सांस की भी दिक्कत महसूस नहीं होती है फ्लाइंग जट की तरह एर प्रेशर में उसके बैड इक्जामपल एर प्रेशर भी उसका कुछ नहीं उखाड सकता और स्पेस का वैक्यूम भी उसे नहीं मार सकता आई थिंक यहां कुछ ज्यादा हो गया लेकिन इन सब सवालों का जवाब शील्ड के पास है शील्ड कहता है कि गामा रेडियेशन ने उसे ये अबिलिटीज दी है कि वो किसी भी कंडिशन एटमोस्फियर में रहे वो मर नहीं सकता इसकी मा का गामा गामा कितना गामा ममे पैसे दो गामा लेना है हल्क के पास सूपर ब्रेथ है सब जानते हैं कि सूपर मैन के पास सूपर ब्रेथ है लेकिन क्या आप जानते हैं हल्क के पास भी फॉलाद की आुलाद वाले फेफड़े हैं हल्क अपनी इस पावर को कई बहुतरे पार्टीस में यूज करके हीरो भी बन चुका है और उसकी ये पावर उसे अपने दुश्मनों से लड़ने में भी मददगार साबित हुई है कई बार तो सिर्फ हल्क अपनी सिर्फ एक फूक से ही पूरे जंगल को उड़ा देता है एक एक ग्जांपल के तौर पे हल्क नंबर 273 में हल्क अपने एक फूक सही इस भले मानुस की मदद कर रहा है ये सब देखके लगता नहीं है कि हल्क को प्रकरती मा की चिनता है हल्क नहीं डरता लेकिन तुम डरो डरो बेटा डրो प्रकरती मा से डरो Hulk Space Time के बीच में भी पंच कर सकता है यहां Hulk अपने Supernatural Power से भी आगे के कम कर रहा है Hulk अपने सिर्फ और सिर्फ एक पंच से कई Dimension और Dimensions के Barriers को नेस्तो नाबूत यानी खतम कर सकता है एक Comic में तो Hulk एक Time Storm के बीच में पंच कर देता है और दूसरे कहानी में तो ये अपने पावर्स से एक black holy create कर चुका होता है अब इन सारी पावर्स के मद्दे नजर हम ये कह सकते हैं कि हल्क के पस भगवान जैसी पावर्स हैं भगवान जैसी पावर्स हैं लेकिन भगवान नहीं है हल्क लोगों का मरना तै कर सकता है लेकिन उनका जीना नहीं और मेरा एक question क्या होगा अगर हल्क को आप शिला जीत दे देंगे कमेंट्स में इसके बारे मुझे ज़रूर बताईएगा और अगर आपको इस वीडियो में गहीं भी देखे अच्छा लागा खुशे हुई है मज़ा है तो लाइक मारो इस वीडियो को इस चैनल पर नए आयो तो सब्सक्रायब मारो इस चैनल को सब्सक्राइब करो यार गामा तुमारे घर ले आके कूरियर करूँगा और देखते रहिए पीजे एक्स्प्लेइन